नमस्ते, बातचीत के हमारे इस खास कार्यक्रम में आप सबका स्वागत। इस समय चूँकि महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव को लेकर के आ, सारी राजनीतिक दलों ने जो है वो तैयारियाँ शुरू कर दी हैं, सीटों के बंटवारे को लेकर के गठबंधनों की खूब चर्चाएँ हो रही हैं, चाहे वो महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी की बात हो या महायुति की बात हो, दोनों तरफ से गठबंधन, दोनों तरफ से जो है वो सीट शेयरिंग के फॉर्मूले तय किए जा रहे हैं। खबरें बीच बीच में रह रहकर आती आती हैं कि आ, कभी महायुति के लिए आती है कि उस पर रार हो रही है, सीटों पे मामला फंस गया है, फिर कभी खबर आती है कि सीटों का सीटों की बातचीत फाइनल हो गई है और फिर कुछ ही देर बाद एक नई खबर आ जाती है। महायुति में भी दृश्य कुछ है, कुछ ऐसा ही है। उधर जेएमएम में झारखंड की जब हम बात करें तो जेएमएम और कांग्रेस का बंटवारा ऑलमोस्ट तय हो चुका है, वहां कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, इसलिए मुझे लगता है कि आसानी से वहां पर मामले निपट जाएंगे, वो चीजें दिख भी रही हैं। खैर, इन सबके बीच में अलग अलग बयानबाजियां भी हैं। इसके अलावा कई और अहम मुद्दे हैं जिन पर हमारी बात होगी। जैसा आप देख पा रहे हैं, Akhil Swami सर हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। सर, हम महाराष्ट्र और झारखंड की बात करें उससे पहले जरा हम दिल्ली की बात करना चाहते हैं थोड़ी सी। संजय सिंह, मनीष सिसोदिया, अरविंद केजरीवाल और अब सत्येंद्र जैन, एक के बाद एक सारे लोगों की जमानत हो गई। क्या खेल चल रहा है? ये सब कुछ सामान्य है या फिर इसके पीछे भी कोई प्लानिंग मानी जाए?
जय संविधान। देखिए, इन लोगों को छूटना तो था ही, और ये बात पता थी कि जो इन पे केस लगाए गए हैं वो फर्जी हैं, उन पे कोई दम नहीं। अच्छा, सत्येंद्र जैन ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो उन्होंने बताया, भाई दो साल से आप इंक्वायरी नहीं कर पा रहे हैं। भाई आप सोचिए राम प्रकाश जी, अगर आप पुलिस ऑफिसर होते या सीआईडी ऑफिसर होते या ईडी अफसर होते, भाई किसी को अरेस्ट तो तब करेंगे जब आपके पास कुछ एविडेंस होंगे। अगर आपके पास कुछ एविडेंस होंगे और वो एविडेंस आप एक्यूज के सामने लेके खड़ा कर देंगे और क्रॉस एग्जामिनेशन कराएंगे तो वो फंस जाएगा कि नहीं फंस जाएगा? भाई मैं पुलिस ऑफिसर नहीं रहा, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर नहीं रहा, लेकिन मैं जानता हूं भाई अगर आपको साफ साफ दिखाया जा रहा है कि आपके घर में अटैचियां आ रही हैं, सीसीटीवी से आ रही हैं, आप नोट गिन रहे हैं, जैसे वो भारतीय जनता पार्टी के एक अध्यक्ष का दिखाया गया था। भाई अगर आप एविडेंस, अच्छा बिना एविडेंस को आपने क्यों अरेस्ट किया? अच्छा अगर एविडेंस नहीं भी था तो दो साल क्यों लगाए? इसमें न्यायालय ने समर्थन क्यों किया? क्योंकि इसलिए कि पीएमएलए का केस बना दिया। भाई पीएमएलए का केस थोड़ी था, ये तो एक नीति बनाने का केस था, मिस अप्रोप्रिएशन का केस हो सकता है, it is not a case of PMLA. PMLA का मामला होता है जब विदेशी धन को हवाला रैकेट से घुमाने का मसला हो, ये पीएमएलए का केस ही नहीं था। अच्छा, अब इन्होंने एक तरह से पार्लियामेंट के इलेक्शन में इन लोगों को काम नहीं करने दिया।
हरियाणा इलेक्शन के पहले उन्होंने अरविंद केजरीवाल को बेल दे दी, अरविंद केजरीवाल ने जो गलती करनी थी कर दी, अब वो रियलाइज कर रहे हैं। महाराष्ट्र के अंदर अरविंद केजरीवाल ने कह दिया हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, लड़ सकते थे, आधा एक परसेंट वोट पा सकते थे, कांग्रेस को हरवा सकते थे, महाविकास अघाड़ी को हरवा सकते थे, लेकिन वो ये जानते हैं कि उनकी भी फिर दोबारा जेल चले जाएँगे और इस बार जाएँगे तो पाँच साल के लिए जाएँगे। तो एक अखिलेश यादव और एक अरविंद केजरीवाल, इन दोनों के आज के तारीख में जो महाराष्ट्र के प्रति इनकी रणनीति है, मैं मानता हूँ कि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, वो गलती नहीं की। अखिलेश यादव ने तो वो भी गलती नहीं की, उन्होंने हरियाणा में भी गलती नहीं की जब उनका अधिकार बनता था एक दो सीटों पे। अब जैसे वो अजय सिंह यादव छोड़ के चले गए, अजय सिंह यादव वो हैं जिनका खुद मंत्री रहे, विधायक रहे, पिताजी उनके मंत्री रहे, विधायक रहे, उनका बेटा विधायक रहा, लालू प्रसाद यादव जी का समधी है। अब वो इतनी महत्वाकांक्षा आपकी जाग गई, आप राजनीति, आप कह रहे हैं साहब मेरी बेइज्जती हो रही है। अरे स्लीपर सेल थे क्या? अब अच्छा है जितने लोग छोड़ के चले जाएँ, अच्छी बात है, जिससे कांग्रेस का शुद्धिकरण हो। तो मुझे ऐसा लगता है कि झारखंड के अंदर तो देखिए हेमंत सोरेन ने जो झेला है, जो आदिवासी अस्मिता पे जिस प्रकार से प्रहार हुआ है, और चंपई सोरेन अब आजकल शेरो शायरी कर रहे हैं, वो ट्वीट कर रहे हैं, एक के बाद एक शेर लिख रहा है, और उनको वहाँ जाके भारतीय जनता पार्टी में, अच्छा रघुवीर दास को और इन्होंने उतार दिया, वो भी गवर्नर पदशिप छोड़ के।
जी।
क्या मतलब यह है कि आदिवासी में तो अर्जुन मुंडा आपस में भिड़े और ये चंपई सोरेन भिड़े, और नॉन आदिवासी में रघुवर दास को इन्होंने आगे कर दिया है। तो मतलब इनकी राजनीति रणनीति और चंपई सोरेन को समझ में आ रही है, बेटा यहाँ तो तुम चीफ मिनिस्टर बन गए थे और मंत्री पद मिलता, अब उसके बाद तो भारतीय जनता पार्टी में जाओगे, कहीं मिनिस्टर ऑफ स्टेट बन जाओगे तुम स्टेट के अंदर, ये तुम्हारी औकात रह जाएगी। लेकिन अब पछताए क्या होता है, चिड़िया चुग गई खेत।
सर, महाराष्ट्र और झारखंड की अभी हम बात करेंगे आपसे, जो है उसको समझेंगे, लेकिन उसके पहले एक इंटरेस्टिंग चीज मैं और समझना चाहता हूँ। हालाँकि आपने अखिलेश यादव और इनका नाम ले लिया, वो बड़ा इंटरेस्टिंग हो गया, अभी उस पर बात हूँ। लेकिन नायब सिंह सैनी साहब की मैं बात करूँ जरा, शनिवार को जो है नायब सिंह सैनी साहब ने अनिल विज को पदभार ग्रहण कराया है। वो खुद गए थे उनके कमरे में, वहाँ उन्होंने पदभार ग्रहण कराया है उनको और उनका मुँह मीठा कराया है। उस मुँह मीठा से क्या मन मीठा हो गया या सरकार पे अभी संकट बना हुआ है? अनिल विज कहीं बगावत के सुर फिर से अभी वो खोल सकते हैं, मुखर हो सकते हैं, संभावनाएँ हैं। मान लीजिए कांग्रेस ने ऑफर कर दिया कि आओ हमारे साथ, लेकर के आओ इतने लोग।
नहीं नहीं, कोई कोई खतरा नहीं है। देखिए तब तक कोई खतरा नहीं है जब तक ईडी है, और ईडी का ये दांव पेच है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ईडी है, सीबीआई है, इनकम टैक्स है, पुलिस है, एडमिनिस्ट्रेशन है और रूथलेस शासन है। तब तक देखिए किसी की औकात नहीं है कि इनके खिलाफ बोल सके। अच्छा ये भी समझ लीजिए महाराष्ट्र का चुनाव कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है, हरियाणा का नहीं था। अच्छा हरियाणा के अंदर आज भी भारतीय जनता पार्टी का कोई भी कार्यकर्ता खुश नहीं है, वो जानता है हेरा फेरी की जीत है।
हम्म।
ये सबको पता है, कांग्रेसियों को भी पता है, भारतीय के बेईमानी की जीत है, ये ईमानदारी की नहीं।
लेकिन लेकिन सरकार खतरे से बाहर हो गई है।
हाँ हाँ, देखिए सरकार तो तब तक खतरे से बाहर है जब तक मोदी जी और अमित शाह सच्चा सत्ता के शिखर पर बैठे हुए हैं। जिस दिन जिस दिन मोदी जी प्रधानमंत्री पद से हटे और गृह मंत्री पद से अमित शाह जी हटे, आप देख लीजिएगा पूरे हिंदुस्तान में भारतीय जनता पार्टी का वो हाल होगा, सौ साल तक भारतीय जनता पार्टी पनप नहीं पाएगी।
जी। जी। सर, महाराष्ट्र की बात पहले हम करें, फिर झारखंड चलेंगे। महाराष्ट्र में अभी आपने अखिलेश यादव का नाम लिया। अखिलेश यादव ने अभी सीट की बातचीत चल रही है महाविकास अघाड़ी की, इस बीच में चार सीटों पर उन्होंने अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया गया है। पिछली बार पाँच सात सीटें लड़े थे, दो सीटें जीते थे, पाँच पे जमानत जब्त हो गई थी। अब वो बारह सीटें मांग रहे हैं। तो अखिलेश, आप कह रहे हैं कि वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, तो बारह सीटों की डिमांड है, बिना पूछे चार सीटों पे उम्मीदवार भी घोषित कर दिए और सीटें भी ऐसी मांग रहे हैं जहाँ पर कांग्रेस के सिटिंग विधायक रहे हैं।
नहीं देखिए, चार सीटें जो उन्होंने मांगी हैं, दो सीटें तो उनकी सिटिंग है।
हाँ।
अच्छा, मालेगांव की अगर आपने मीटिंग देखी होगी, मालेगांव की मीटिंग में जिस प्रकार इकरा हसन बोली हैं और अखिलेश यादव बोले हैं और जिस प्रकार की वहाँ पे जनता उमड़ी है, देखिए Akhilesh Yadav cannot be ignored in Maharashtra, Akhilesh Yadav cannot be ignored in Mumbai. ये बिल्कुल पक्की बात है कि उत्तर प्रदेश बिहार के अंदर आज के तारीख में अखिलेश यादव ने जिस प्रकार से राहुल गांधी का साथ दिया है और राहुल गांधी ने अखिलेश यादव का साथ दिया है, वो बेमिसाल है। तो अखिलेश यादव का क्लेम, चार सीटें उन्होंने अनाउंस कर दी, अच्छी किया भाई, मानी बात है। जैसे यहाँ पे भी करण दलाल ने पलवल की सीट पे अपना कैंडिडेचर पहले ही फॉर्म भर दिया था, वो जानते थे हुड्डा जी के समधी हैं, टिकट उनको मिलना है, हार गए वो अलग मुद्दा है, और वही गलती उनको हरवा दिया उनको, अगर ये सब ना करते तो शायद जीत जाते। मेरे ख्याल से उनको पांच छह सीटें देने का, सात सीटें वो लड़े थे, वो अधिकार है। कौन सी सीटें दें कौन सी न दें, कांग्रेस का सिटिंग एमएलए है। लेकिन जो बात अंतिम है वो ये है कि क्या देश के लोकतंत्र संविधान को बचाना है या नहीं बचाना, उसके बाद ना अखिलेश यादव बचेंगे। अगर वहाँ पे महायुति जीत गई, अखिलेश यादव नहीं बचेंगे, राहुल गांधी नहीं बचेंगे, उद्धव ठाकरे नहीं बचेंगे, आदित्य ठाकरे नहीं बचेंगे, कोई नहीं बचेगा, फिर सब जेल के अंदर जाएँगे, ये मान के चलिए।
हम्म। सर, झारखंड में अभी चंपई सोरेन का ज़िक्र हुआ। चंपई सोरेन क्या कोई फैक्टर रहेंगे इस बार? चंपई सोरेन के जाने का कुछ असर दिखेगा जेएमएम पे, या चंपई सोरेन के भाजपा में शामिल हो जाने का भाजपा को, को कुछ फ़ायदा मिलेगा?
भाजपा को नुकसान मिलेगा।
हम्म।
देखिए वहाँ पे असल में भारतीय जनता पार्टी के दो आदिवासी नेता पहले से ही बहुत बड़े मज़बूत आदिवासी नेता हैं, जो चंपई सोरेन के कद से बड़े हैं। अर्जुन मुंडा हैं और दूसरा मैं नाम भूल रहा हूं, वो दूसरे हैं जो छोड़ के चले गए थे, भारतीय जनता पार्टी को अलग पार्टी बनाई थी, वे दोबारा लौट के आ गए हैं, बड़े महत्वपूर्ण नेता। ये दो आदिवासी नेता उनके पास ऑलरेडी थे। चंपाई सोरेन को एक और ले लिया, तीन बड़े आदिवासी नेता हो गए। अच्छा, ये दो आदिवासी नेता जो है आपस में अब परेशान है कि यार चंपाई सोरेन को क्यों ले लिया, हम दो तो थे ही यहाँ पर। अच्छा, चंपाई सोरेन को वास्तविकता में हेमंत सोरेन ने इज्जत दी थी, उन्हें चीफ मिनिस्टर अपनी एब्सेंस में बना के, क्योंकि वो शिबू सोरेन के बचपन के मित्र थे, उनको दे दिया कि यार इससे ये हमसे धोखाधड़ी नहीं करेगा। वो भी एकनाथ शिंदे बन गए, वो भी अजीत पवार बन गए। अच्छा, दूसरा सोचिए, कल्पना कीजिए, जिस विधानसभा क्षेत्र से आते वो आदिवासी क्षेत्र है, जंगली क्षेत्र है, वहां पे जो तीर कमान का चुनाव चिन्ह है वो उसी के नाम पे चंपाई सोरेन को वोट मिलता है। तीन चार हजार वोट से जीतते हैं, ऐसा भी नहीं कि बीस पच्चीस हजार वोट से जीतते हो, तो ऐसा नहीं है कि देयर इज नो कंटेस्ट। अच्छा, वहां का जो आदिवासी है वो जैसे जो नुकसान लोकसभा के अंदर शिवसेना को और एनसीपी को शरद पवार उद्धव ठाकरे को झेलना पड़ा महाराष्ट्र के अंदर, ये नया चुनाव चिन्ह था। अजीत पवार के बाद वो चुनाव चिन्ह था जिसको आदिवासी लोग जानते हैं, महाराष्ट्र में भी आदिवासी जनसंख्या बहुत ज्यादा है, वही शरद पवार ने भुगता, वही उद्धव ठाकरे।
हम्म, हम्म।
अब चार महीने बीत गए, अब तो लोगों को गांव-गांव तक, क्षेत्रों तक ये बात पहुंच गई है, चुनाव क्षेत्र चिन्ह क्या है। तो इसलिए चंपई सोरेन ने वास्तविकता में अपने, और उनको भी गुमराह जो किया गया है जैसा बताते हैं, उनके बेटे ने किया है। अरे इतने एहसान फरामोशी नहीं होनी चाहिए भाई। तुम्हें विधायक का टिकट मिल रहा है, तुमको चीफ मिनिस्टर बना दिया, उसके बाद तुम जो है तुम्हारा जो नेता है वो जेल चला गया, उसके साथ अनाचार हुआ, छह महीने जबरियत जेल में रखा, कोर्ट कह रहा है इसको किस लिए जेल में रखा, आज तक हमको समझ में नहीं आया, फिर वो छूटा, तुमने उसके साथ धोखा कर दिया। तो बुढ़ापे में, अब मैं बुढ़ापे में इस तरह का काम करूं अगर मान लीजिए, तो मानी बात है कि यार लोग थू थू करेंगे, यार पूरा जिंदगी तुमने प्याज नहीं खाई या प्याज खाने पे जुट गए तो इतनी खा रहे हो, तो ये चले गए भारतीय जनता पार्टी में। तो चंपई सोरेन ने तो अपनी एक तरह से अपने पूरे इतिहास, इतनी मैं भी चंपई सोरेन की मैंने बड़ाई की है, आप ही के डिबेट में की है, उनके गांव के मकान चौपाल में बैठ के वो करते थे, एक साधारण सी झोपड़ी, उन्होंने कालिक पुतवा ली अपने मुंह।
बिल्कुल। झारखंड में सर एक चीज और बताएं, झारखंड में जिस तरीके से सीटों का बंटवारा भारतीय जनता पार्टी एनडीए का हुआ, उसका क्या कुछ असर होगा? क्योंकि वहां तो नीतीश कुमार को बिल्कुल सीमित कर दिया गया है, दो दो चार सीटों की बात हो रही थी नीतीश कुमार की, तो क्या झारखंड के साथ साथ बिहार को भी भाजपा साध साध साधती हुई दिख रही है झारखंड से ही?
ये नोट करके रख लीजिए राम प्रकाश जी, इन्होंने महाराष्ट्र में अंदर एकनाथ शिंदे और अजीत पवार को भी किनारे कर दिया, उनको भी सिल्ली पे लगा दिया है। अब आप सोचिए एक सौ इक्यावन सीट बीजेपी लड़ेगी, अच्छा अस्सी पिचासी सीटें मिल रही हैं शिवसेना को, चालीस पैंतालीस मिल रही हैं अजीत पवार को। अगर जीते भी, मान लीजिए सेवेंटी परसेंट सीटें महायुति जीत गई, तो अपने आप ही 110 120 सीटें बीजेपी को मिल जाएँगी तो सरकार बन जाएगी। फिर एकनाथ शिंदे, अजीत पवार अपने आप ही इरेलीवेंट हो जाएँगे अगर बीजेपी को अपनी सरकार मिल जाएगी। जो करेंगे इनको सहना पड़ेगा। अच्छा मान लीजिए महाविकास अघाड़ी जीत गई, महायुति हार गई। जब महायुति हार जाएगी तो एकनाथ शिंदे, अजीत पवार को कौन पूछेगा? वो तब भी खत्म हो जाएँगे। तो एकनाथ शिंदे और अजीत पवार को तो खत्म होना ही होना है, चाहे जीते तो भी खत्म होना है, हारना है तो। अच्छा अगर मान लीजिए नब्बे सीटें मिलती हैं बीजेपी को और 25-25 सीटें मिलती हैं अजीत पवार और एकनाथ शिंदे को, तो उनके आधे लोगों को तोड़ देंगे। भाई ईडी सीबीआई की केस तो अभी पेंडिंग है ना, ईडी सीबीआई की दिखाएँगे और बीजेपी में ले लेंगे, बात खत्म, खेल खत्म।
सर,
वही चीज झारखंड।
अमित शाह साहब, अमित अमित शाह साहब के बयान को इससे जोड़ा जा सकता है, जिसमें उन्होंने कहा कि दो हज़ार उनतीस में भाजपा अकेले सरकार बनाएगी महाराष्ट्र के अंदर।
अरे यार नोट करके रख लीजिए भाई, हंड्रेड परसेंट नोट। एकनाथ शिंदे और अजीत पवार को इन्होंने बर्फ की सिल्ली पे लगा दिया है
हम्म।
और चंपई सोरेन को भी लगा दिया है। देखिए ये बिल्कुल पक्की बात है। अब एकनाथ शिंदे करें क्या, मुश्किल यह है कि उनके विधायक जो आए थे उसमें आधे ऐसे हैं, अजीत पवार के आधे विधायक ऐसे हैं जिनमें ईडी के केस चल रहे हैं। सबसे अच्छी पोजीशन में आज की तारीख में चंद्रबाबू नायडू हैं, उन पे ईडी के केस बंद कर दिए गए। अब अगर कल चंद्रबाबू नायडू पार्टी बदल लें और नीतीश कुमार बदल लें और सरकार गिरवा दें और एकनाथ शिंदे सरकार गिरवा दें, उनके पास भी सात एमपी हैं, लेकिन एकनाथ शिंदे इसलिए टिके हुए हैं, उसका भी एक कारण है। सात एमपी हैं एकनाथ शिंदे के पास, जिसमें एक उनका खुद का बेटा है। तो बीजेपी से कहेंगे बेटा तुम महाराष्ट्र में करोगे, हम दिल्ली की सरकार गिरवा देंगे। सात MP is not a small number. YSR Congress तो वैसे ही अगेंस्ट चल रही है। तो इसका माने बार्गेनिंग यह है कि तुम बेटा महाराष्ट्र में मदद करो, हम दिल्ली में तुम्हारी सरकार बनाएँगे, नहीं करोगे, इसीलिए वो एकनाथ शिंदे का नाम प्रपोज कर रहे हैं। वरना एकनाथ शिंदे को तो अभी दूध में मक्खी की तरह निकाल के फेंक दिया गया होता अभी तक।
नहीं तो इसका मतलब ये हुआ, क्या ये समझा जाए, ये माना जाए कि अगर महाराष्ट्र में सरकार बदल जाती है, सत्ता परिवर्तन हो जाता है, महाविका महायुति हार जाती है, तो फिर केंद्र सरकार खतरे में आ जाएगी?
हंड्रेड परसेंट अगले दिन, अगले दिन, अगले दिन। कारण है उसका, उद्धव ठाकरे ने एक स्टेटमेंट दिया है जो मराठियों को है, महाराष्ट्रियनों को है।
हम्म।
उन्होंने कहा अगर मेरी सरकार बनी पहले दिन, पहले दिन अडानी की जितनी जमीनें दी गई हैं मुंबई के अंदर वो वापस ले लूँगा, कानून रद्द कर दूँगा। धारावी का जो लाखों करोड़ों का प्रोजेक्ट है जो बिल्कुल अडानी को अगले सौ साल तक सबसे अमीर आदमी वर्ल्ड का बना देगा, धारावी जहाँ इतनी बड़ी जनसंख्या है, इतनी बड़ी जमीन है।
इसे वापस ले लूँगा, कॉन्ट्रैक्ट वापस ले लूँगा। अरे अडानी महाराज इतना पैसा बहाएगा इस इलेक्शन में कि आप इमेजिन नहीं है। तो आप राम गोपाल, आप भी अगर राम प्रताप जी प्रकाश जी मुंबई के होते ना तो आपसे भी कहते यार ये यूट्यूब कहाँ चक्कर में हो, दो चार करोड़ लो यार, चुप हो जाओ। क्योंकि इसलिए इस समय अडानी की पूंछ फंसी हुई है, और अडानी जी की पूंछ फंसी हुई है तो आप जानते ही किसकी पूंछ फंसी हुई है।
हम्म ये तो ठीक है सर, लेकिन फिर अगर केंद्र सरकार की हम बात करें, जो बात आप कह रहे हो बड़ी अहम इसलिए हो जाती है कि महाविकास अघाड़ी को लेकर के बार बार सारे लोग फिर वही कह रहे हैं जैसे हरियाणा में कहा जा रहा था, माहौल महाविकास अघाड़ी के फेवर में है। महायुति चुनाव कई ऐसे कारण दिख रहे हैं और बताए जा रहे हैं, चाहे वो शिवाजी की मूर्ति का खंडन हो, खंडित हो जाना से लेकर के और दस हजार करोड़ के घोटाले से लेकर के और कई सारी चीजें जिस तरीके से दिख रही हैं। महायुति की सत्ता जा रही है, अब आप उसको कनेक्ट कर रहे हैं केंद्र की सरकार से कि महायुति की सत्ता जाते ही परिस्थितियाँ बदलेंगी और एकनाथ शिंदे साहब अपने सांसद उनसद लेके गायब हो जाएँगे, चंद्रबाबू नायडू फिर गायब हो जाएँगे, परिस्थितियाँ विपरीत हो जाएँगी, मोदी जी भी खत्म। फिर फिर वापस घूम के हम पहली लाइन पे आते हैं जो आपने बोला था कि मोदी और शाह अगर अपने पद से हटे तो सारी सरकारें फिर इनकी गिर जाएँगी इस हिसाब से। तो
आपको एक बात पता है, अच्छा ये बताइए महाराष्ट्र के चुनाव का काउंटिंग किस दिन है?
नहीं, वो तो तेईस को,
तेईस को। और जो पुरानी विधानसभा थी उसका सत्र कब तक है, उसका कार्यकाल कब तक है?
चौबीस को।
नहीं नहीं, पुराना कार्यकाल छब्बीस, छब्बीस, इसका मैंने तीन दिन का टाइम है।
नहीं सॉरी, छब्बीस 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 छब्बीस। हम्म हम्म
मोदी जी ब्रिक्स सम्मेलन में रूस कब जा रहे हैं, किस तारीख को जा रहे हैं
हम्म
बताइए? तेईस तारीख को।
तो ये ये हाँ।
मैंने तेईस को जा रहे हैं, लौटेंगे कब? छब्बीस को। अच्छा एक और चीज नोट कर लीजिए, अडानी जी भी तेईस तारीख को विदेश जाएँगे, ये लिख के रख लीजिए, आप चेक करा लीजिएगा उनका पासपोर्ट, वो तेईस तारीख को विदेश जाएँगे।
हम्म।
वो इसलिए हो रहा है ये सब, ये चुनाव आयोग इसलिए कर रहा है। तेईस तारीख को
तो मतलब महाराष्ट्र महाराष्ट्र में इलेक्शन का रिजल्ट डिक्लेयर होगा, महाराष्ट्र में अगर महायुति के फेवर में रिजल्ट नहीं आता है तो अदानी साहब विदेशी नागरिक हो जाएँगे।
नहीं नहीं, मैं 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 एक बात तो ये कह रहा हूं, इसके अलावा एक बहुत महत्वपूर्ण बात कह रहा हूं।
हाँ।
तेईस तारीख को काउंटिंग हुई, महाविकास अघाड़ी जीत गई मान लीजिए, और महाविकास अघाड़ी में चीफ मिनिस्टर का नाम चुनने में और एक दूसरे के लिए प्रस्ताव भेजने में कि हम इसका सपोर्ट करते हैं, पांच दिन का टाइम लग गया। विधानसभा का वो तो कार्यकाल पूरा हो गया है, तो राष्ट्रपति शासन लग जाएगा,
राष्ट्रपति शासन आ जाएगा जी।
हो गया खेल। एक बार राष्ट्रपति शासन आ गया तो खुल के खेल होगा फिर।
हम्म।
फिर उसके बाद वही एकनाथ शिंदे पैदा हो जाएँगे, फिर वही अजीत पवार पैदा हो जाएँगे। तो इसलिए देखिए ये बिल्कुल दो चीजें तो इन लोगों को कर लेनी चाहिए गांठ बांध के।
मुख्यमंत्री पद आपस के सारे लड़ते हुए विधायकों से एफिडेविट दस्तखत करा लें, अंगूठा लगवा लें। सबको पता है कौन मुख्यमंत्री बनेगा, वो मेरे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जब शरद पवार जाएँगे जयंत पाटिल के क्षेत्र में तो कहेंगे जयंत पाटिल बनेंगे, इसलिए कि वो जो उनकी बेल्ट है जयंत पाटिल की, उसमें जयंत पाटिल को प्रोजेक्ट किया जाए। नाना पटोले अपने क्षेत्र में जाएँगे, वो अपने को प्रोजेक्ट करेंगे, ये बिल्कुल नेचुरल है, नॉर्मल है। लेकिन जिसको बनना चाहिए वो आपको हमको पता है। पहली बात तो उसमें एफिडेविट पे दस्तखत करा लीजिए।
जिसको बनना चाहिए उसका नाम नहीं लेंगे आप।
नहीं, इसलिए नहीं लूँगा ना यार, मेरे को उस, देखिए एक शक्ति है जो हिंदुत्ववादी शक्ति है, वो एकनाथ शिंदे को अगर चांस उनको मिल गया कि एकनाथ शिंदे बन सकता है और उद्धव ठाकरे नहीं बनेंगे, उधर चला जाएगा,
हम्म। हम्म।
और ये सब्सटेंशियल वोट है, उसको उद्धव ठाकरे की तरफ रखने के लिए उद्धव ठाकरे को प्रोजेक्ट करना आवश्यक है। लेकिन जो उद्धव ठाकरे का हिंदुत्ववादी शक्ति के अगेंस्ट है, वो नहीं चाहता कि उद्धव ठाकरे बने, बनी बात है, नहीं चाहेगा, जो भी है। अब मुसलमान तो चाह रहा है कि उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे के बीच में तुलना अगर है तो उद्धव ठाकरे इज बेटर. उसके लिए जयंत पाटिल हैं, उसके लिए नाना पटोले हैं। भाई नाना पटोले का क्षेत्र बिल्कुल अलग है, किसानी नेता है। जयंत पाटिल आज तक इलेक्शन नहीं हारे हैं, वो तो है इलेक्शन स्ट्रेटेजी। लेकिन एक तो मुख्यमंत्री पद पे सबके एफिडेविट अंगूठे लगवा लीजिए, नंबर एक। नंबर दो, ये जो गठबंधन है इसमें सीट एडजस्टमेंट हो चुका है, इसमें कोई डाउट नहीं। मैं कोई राय देने वाला नहीं हूं, ना मेरी हैसियत है, ना मेरा कोई एडवाइजर हूं, ना मेरा राजनीतिक परिपक्वता मेरे पास है। अखिलेश यादव को सात सीटें दे दीजिए, जो उन्होंने अनाउंस कर दिया है बिल्कुल उस पर सहमत हो जाइए। जो इसके अगर सिटिंग विधायक है कांग्रेस का, उससे कह दीजिए भैया तुम्हें एमएलसी बना देंगे, तुम्हें हम यहाँ पे किसी उसका बोर्ड का चेयरमैन बना देंगे, महाराज इस समय घर बैठो, इस समय जीतना आवश्यक है। इस समय अखिलेश यादव, क्योंकि उत्तर प्रदेश बिहार के इतना बड़ा वोटर वोट बैंक है मुंबई के अंदर, करीब 25-30% है, जिसमें Akhilesh Yadav is a big factor, उनको नहीं छोड़ सकते आप। सारे दूध की सप्लाई बंद हो जाएगी अखिलेश यादव अगर वहाँ नहीं उनके लोग जीते तो।
हम्म।
अखिलेश यादव तो basically is a trump card for Mahavikas Aghadi. अच्छा, दूसरा ये निवेदन है जनता से, 10% की लीड दीजिए, 10% की, 2-3% की हेरफेर होगी, मनोबल मत टूटने दीजिए, वोट दीजिए, हाथ पैर जोड़िए, लोगों के पैर छूइए, वरना महाराष्ट्र की सारी इंडस्ट्री सूरत और बड़ौदा और अहमदाबाद चली जाएँगे, कुछ नहीं बचेगा महाराष्ट्र में।
जी चलिए, महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र के इलेक्शन का रिजल्ट जिस दिन आएगा वो दिन आपके हिसाब से बहुत इंटरेस्टिंग होगा। जो दो तीन चीजें आपने ऐसी कह दी कि उस दिन का इंतजार तो कुछ जरूरत से ज्यादा उत्सुकता के साथ बहुत सारे लोग हो सकता है करने लग जाएं, जो बात आपने कही है। बहरहाल बहुत बहुत धन्यवाद सर।
अरे महाराज राम प्रकाश जी, अडानी जी और मोदी जी और अमित शाह, पूरी गुजरात लॉबी,
जी।
दम साध के बैठी हुई है किसी तरह महायुति को जिताने के लिए। और इसमें भी अगर हेराफेरी करेंगे, एक सौ इक्यावन में 120 सीटें दिला देंगे बीजेपी को, एकनाथ शिंदे को निपटा देंगे, अजीत पवार को निपटा देंगे, इनकी औकात खत्म, इनका जीवन खत्म, और उसके बाद ईडी इनको जेल भी डाल देगी।
जी जी।
तो मेरी राय तो यह है, अजीत पवार को, एकनाथ शिंदे को, महाराज छोड़ दो, महायुति छोड़ दो, महाविकास अघाड़ी नहीं लेगी तुम्हें, अलग इलेक्शन लड़ जाओ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, इन महत्वपूर्ण विषयों पर हमसे चर्चा करने के लिए। बातचीत समय समय पर होती रहेगी। Thank you so much.